तो दोस्तों किसी भी आईपीओ का GMP प्राइस चेक करने के लिए आपको अपने ब्राउजर में आना है। Then यहाँ पे आपको टाइप कर देना है www.moneymintideas.com, आपको यहाँ पे टाइप करना है। Then उसके बाद आपको लिख देना है GMP प्राइस। जैसे ही आप इतना लिखेंगे then यहाँ पे आपको सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने ये वाला पेज ओपन होगा। इस पेज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जितने भी आईपीओ के GMP रहेंगे, अगर हमारी तरफ से कोई भी अपडेट नहीं आता तो आप खुद से भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। दोस्तों पहले आईपीओ की यहाँ पे बात करें तो पहला आईपीओ आता है यहाँ पे निकल के ग्रीन हाईटेक वेंचर का आईपीओ। दोस्तों ये आईपीओ 12 अप्रैल से लेके 16 अप्रैल के बीच ओपन हुआ था। इस आईपीओ के GMP प्राइस की बात करें तो आज के टाइम में इसका GMP प्राइस पच्चीस रुपए चल रहा है। यहाँ पे अगर आईपीओ प्राइस की बात करें तो पचास रुपए पर शेयर के ऊपर आपको इसका अलॉटमेंट मिलेगा। Then यहाँ पे लोड साइज की बात करें तो इसके अंदर 1600 क्वांटिटी रहने वाली है। Then यहाँ पे ये आईपीओ बाईस अप्रैल को एक्सचेंज के ऊपर आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगर आपको इस कंपनी का एक लोट लगता है तो एक लॉट के अंदर यहाँ पे आपको चालीस हजार रुपए तक का प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर इस कंपनी के लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो ऑलमोस्ट ये आपको सेवेंटी फाइव रुपीज के ऊपर लिस्ट होते हुए दिख जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो रामदेव बाबा सॉल्वेंट कंपनी है। ये आईपीओ 15 अप्रैल से लेके 18 अप्रैल के बीच ये आईपीओ ओपन रहने वाला है। यहाँ पे अगर इसके GMP प्राइस की बात करें तो सत्ताईस रुपए पर शेयर आज की डेट में इसका GMP आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अगर आईपीओ प्राइस की बात करें तो एटी फाइव रुपीज के ऊपर ये आपको मिलने वाला है। यहाँ पे अगर लॉट साइज की बात करें तो 3000 शेयर का यहाँ पे लोट रहने वाला है। Then यहाँ पे अगर हम लोग इसके लिस्टिंग डेट की बात करें तेईस अप्रैल के ऊपर ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर पर लोट प्रॉफिट की बात करें तो एक लोट अगर आपको इस कंपनी का लगता है तो यहाँ पे पैंतालीस हजार रुपए के समथिंग आपको जो है प्रॉफिट होने वाला है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ बारह रुपए के ऊपर ये लिस्ट होते हुए आपको एक स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर देखने को मिल जाएगा। अगले आईपीओ की बात करें तो यहाँ पे ग्रिल स्प्लेंडर करके कंपनी है, इसका आईपीओ आपको देखने को मिल जाएगा 15 अप्रैल से लेके 18 अप्रैल के बीच में। आज की डेट में इसके GMP प्राइस की बात करें तो आठ रुपए चल रहा है। यहाँ पे अगर पर शेयर की बात करें तो एक सौ बीस रुपए के ऊपर ये शेयर आपको मिल जाएगा। यहाँ पे अगर इसके लोड साइज की बात करें तो 1200 क्वांटिटी का इसका लोड रहने वाला है। ये आईपीओ 23 अप्रैल को आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर पर लोड प्रॉफिट की बात करें तो नौ हजार छह सौ रुपए का आपको एक लोट के अंदर प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ अट्ठाईस रुपए के ऊपर ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो यहाँ पे वी आई का एफपीओ आने वाला है। ये एफपीओ आपको 18 अप्रैल से लेके 22 अप्रैल के बीच ओपन होते देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर इसके GMP प्राइस की बात करें तो 1.5 आपको इसका GMP देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर इसके प्राइस बैंड की बात करें तो ग्यारह रुपए प्राइस बैंड इसका रखा गया है। यहाँ पे अगर लोड साइज की हम लोग बात करें तो बारह सौ अंठानवे शेयर आपको एक लोट के अंदर मिलने वाले हैं। यहाँ पे अगर लिस्टिंग डेट की बात करें तो 25 अप्रैल को ये एफपीओ स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट हो जाएगा। अगर आप इस एफपीओ के अंदर अप्लाई करते हैं then आपको एक लोट यहाँ पे लग जाता है। तो एक लॉट के अंदर आपको एक हजार नौ सौ सैंतालीस रुपए का प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। एस्टिमेट लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो बारह रुपए पचास पैसे के समथिंग ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो फॉलकॉन कॉन्सेप्ट करके एक कंपनी है। इसका आईपीओ 19 अप्रैल से लेकर 23 अप्रैल के बीच ओपन रहने वाला है। यहाँ पे अभी इसका GMP प्राइस जीरो चल रहा है। यहाँ पे अगर इसके प्राइस बैंड की बात करें तो सिक्सटी टू रुपीज के ऊपर आपको एक शेयर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर इसके लोड साइज की बात करें तो 2000 शेयर का यहाँ पे लोड रहने वाला है। यहाँ पे इसकी लिस्टिंग डेट की बात करें तो 26 अप्रैल के ऊपर यहाँ पे ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर। यहाँ पे अगर प्रॉफिट की बात करें तो जब तक इसका GMP नहीं आएगा, प्रॉफिट एस्टिमेटेड है, तो जब भी इसका GMP आएगा आपको यहाँ पे अपडेशन मिल जाएगा। यहाँ पे लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो जब तक इसका GMP नहीं आता, अभी हम लोग इसके बारे में डिटेल्स में नहीं बता सकते, बट आप मनी मिंट आइडिया के ऊपर विजिट कर लीजिएगा। जब भी इसका GMP प्राइस आएगा यहाँ पे आपको अपडेट उसका मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो वारिया क्रिएशंस करके एक कंपनी है। इसका आईपीओ 22 अप्रैल से लेकर 25 अप्रैल के बीच ओपन रहने वाला है। इस कंपनी के अभी GMP में कोई अपडेशन नहीं आया। अगर यहाँ पे पर शेयर की बात करें तो एक सौ पचास रुपए के ऊपर आपको पर शेयर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर लोड साइज की बात करें तो 1000 क्वांटिटी का यहाँ पे आपको लोड देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर इसके लिस्टिंग डेट की बात करें तो 30 अप्रैल को ये आईपीओ आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको एस्टिमेटेड कितना प्रॉफिट होगा आप मनी मिंट आइडिया पे विजिट करते रहिएगा, आपको यहाँ पे सबसे पहले अपडेट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर जो एस्टिमेटेड प्राइस रहेगा वो भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो Emmforce Autotech करके कंपनी है। ये आईपीओ आपको 23 अप्रैल से लेके 25 अप्रैल के बीच ओपन होते देखने को मिल जाएगा। अगर इसके GMP प्राइस की बात करें तो पर शेयर अभी GMP प्राइस तीस रुपए चल रहा है। नाइन्टी एट रुपीज के ऊपर इसका अलॉटमेंट आपको मिलने वाला है। यहाँ पे अगर हम लोग लॉट साइज की बात करें तो 1200 क्वांटिटी एक लॉट के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी। लिस्टिंग डेट की बात करें तो 26 अप्रैल के ऊपर ये आईपीओ आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आपको इस कंपनी का आईपीओ लग जाता है और एक लॉट आपको यहाँ पे अलॉटमेंट हो जाता है तो आज की डेट में उस लॉट के ऊपर अठारह हजार रुपए का आपको प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ तेरह रुपए के ऊपर ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो यहाँ पे जी एंड के इंडिया करके एक कंपनी है। इसका आईपीओ आपको ओपन होते देखने को मिल जाएगा तेईस अप्रैल से लेके पच्चीस अप्रैल के बीच। अभी इसके price band then GMP update नहीं आए, बट इसका लॉट साइज आ चुका है। तो एक लॉट के अंदर आपको वन थाउजेंड क्वांटिटी मिलने वाली है। तीस अप्रैल के दिन ये आईपीओ स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते आपको देखने को मिल जाएगा। देन जो भी अपडेट रहेंगे उसको चेक करने के लिए आपको डेली मनी मिंट आइडिया पे विजिट करना होगा। आप कोशिश करें दिन में एक से दो बार यहाँ पे विजिट करें, क्योंकि हर टाइम पे यहाँ पे GMP देन प्राइस बैंड आते हैं एक्सचेंज की तरफ से, तो यहाँ पे डेली बेस के ऊपर दिन में दो से पांच बार अपडेशन आपको मिल जाता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा।
मैं कोशिश करूंगा एक जेन्युइन रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों, मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।